हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सूरज योगी और मैं आपका स्वागत करता हूं मेरी यूट्यूब चैनल HATKE Knowledge में। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक वीडियो लेकर आया हूं जो आपके लिए बहुत खास होने वाला है, जो है Selfie stick का। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं हमारे वीडियो की तरफ। यहाँ पे सबसे पहले हम देखेंगे हमारे बॉक्स को। यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं UBON की ब्रांडिंग की गई है, उसके नीचे लिखा है three in one travel stick. फिर यहाँ पे वो एक खूबसूरत सी फोटो दी गई है। यहाँ पे उसके नीचे लिखा है बॉर्न टू बी फ्री और इसका मॉडल जो लिखा है यहाँ पे दोस्तों, मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, SF140। Friends, अगर आप एक Selfie लवर हैं या फिर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपके लिए ये प्रोडक्ट बहुत ही खास रहने वाला है। तो अंत तक मेरे वीडियो में मेरे साथ बने रहिए, मैं इसका unboxing करूंगा और डिटेल में इसका review करूंगा। अभी दोस्तों दूसरी साइड देख लेते हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे कुछ फीचर्स मेंशन किए गए हैं, यहाँ पे कुछ प्रिकॉशंस लिखे हैं और यहाँ पे कुछ वार्निंग्स लिखी है जिसकी हम डिटेल में चर्चा आगे वीडियो में करेंगे। अब आगे देखते हैं, यहाँ पे सेम पिक्चर है और इससे आगे देखते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स कुछ स्पेसिफिकेशन दिखाए गए हैं जो अभी आपको नहीं दिख रहे होंगे, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे मटेरियल में लिखा है stainless steel plus ABS plastic से ये बना हुआ है। इसका टोटल लेंथ है जो 100 सेंटीमीटर है, मतलब 1000 mm हो जाएगा और उसका जो फोल्डिंग लेंथ है वो 190 mm है। इसका वेट आप यहाँ पे देख सकते हो 150 ग्राम है। और इसके नीचे यहाँ पे how to use, मतलब इसको यूज़ कैसे करना है उसके बारे में बताया गया है। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे इसका प्राइस लिखा हुआ है डबल वन डबल नाइन, बारह सौ रुपये। मतलब मैंने तो बारह सौ में लिया नहीं है, मैंने तो इसको सिर्फ फाइव फिफ्टी में लिया है। लेकिन मैंने इसको कहाँ से परचेस किया है वो मैं आपको वीडियो के अंत में बता दूंगा। और अगर आपको ये परचेस करना है तो इसका लिंक मैं आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां पे आप क्लिक करके इसको परचेस कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम ओपन करते हैं हमारे इस बॉक्स को और देखते हैं हमारी Selfie stick कैसी है। तो फ्रेंड्स इसको रखते हैं साइड में और ये है हमारी Selfie stick, इसको भी एक बार साइड में रखते हैं। और यहाँ पे इसके अंदर से हमको ये मिलती है एक मैनुअल जो मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। हालांकि इसका कुछ काम नहीं है तो इसको मैं अभी साइड में कर रहा हूँ। और बॉक्स को देखते हैं इसके अंदर और कुछ है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बॉक्स के अंदर और कुछ भी नहीं है। तो अभी सीधा हम देखते हैं हमारी Selfie stick को। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसके अंदर ऐसा पैकिंग दिया गया है जिससे ये अच्छे से कैरी हो जाता है। अभी ये है हमारी Selfie stick जो आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लग रही है। इसकी बिल्ड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है।
फ्रेंड्स, ये है हमारा मोबाइल होल्डर। यहाँ पे एक नॉब दिया गया है, इस नॉब को घुमा के आप अपने होल्डर को टाइट या लूज कर सकते हो। फिर आप यहाँ पे देख सकते हो इस मोबाइल होल्डर को हम 360 डिग्री पे घुमा सकते हैं, तो आप अपने मोबाइल को किसी भी एंगल में आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से लगा सकते हो। फिर यहाँ पे फ्रेंड्स दो क्लिप्स दिए गए, एक ये क्लिप है और दूसरी साइड का जो क्लिप है वो ऐसे आगे पीछे मूव होता है। इसको आप ऐसे ओपन करके आप इसके बीच में अपना मोबाइल रख सकते हो। आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं, यहाँ पे दोनों साइड में रबर के ग्रिप है, जिसकी वजह से आप अपना मोबाइल अच्छे से होल्ड कर सकते हो। फिर फ्रेंड यहाँ पे देख लेते हैं, ये है हमारी Selfie Stick के लेग्स, जिसके ऊपर UBON की ब्रांडिंग करी गई है और उसके नीचे लिखा गया है बॉर्न टू बी फ्री। फिर यहाँ पे आप ये एसएस का रॉड देख सकते हो, इसको आप ऐसे धक्का मार सकते हो या फिर आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको बाहर निकाल सकते हो। इसको आप ज्यादा से ज्यादा 100 सेंटीमीटर मतलब कि 1000 एम एम तक इसको आप लेंथ बढ़ा सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हैं एसएस रॉड की जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है। अब फ्रेंड्स हम इस Selfie Stick का सबसे बेस्ट वाला फीचर देख लेते हैं, जो है इसका ब्लूटूथ रिमोट। जो यहाँ पे ऐसे प्रेस करेंगे तो ऐसे आगे की तरह निकल आएगा। मैं आपको नजदीक से दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, इसका थिकनेस भी बहुत कम है, इसके अंदर एक रिप्लेसेबल बैटरी पड़ती है और ये हमारा ब्लूटूथ रिमोट ब्लूटूथ वर्जन 5 को सपोर्ट करता है, तो इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। हमको हमारे मोबाइल के साथ पेयरिंग करने के लिए यहाँ पे जो कैमरे का साइन बना हुआ है इसके ऊपर 3 से 4 सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड करना पड़ेगा, तब जाके इसके अंदर ऐसे एक ब्लू लाइट ब्लिंक होगी जो आपके मोबाइल में रिफ्लेक्ट होगी। आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद इस रिमोट के जरिए उसको पूरा ऑपरेट कर सकते हो। अब फ्रेंड हम बात करते हैं इसी Selfie Stick के सबसे बेस्ट फीचर की, जो है ट्राइपॉड। इस Selfie Stick को एज अ ट्राइपॉड हम यूज कर सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने अपना मोबाइल Selfie Stick में लगा दिया है और उसके अंदर मेरा ही वीडियो प्ले हो रहा है और आप देख सकते हो ये यहाँ पे कितना अच्छे से काम कर रहा है। फ्रेंड्स अगर आप यूट्यूबर हो, आप अपने वीडियोस बनाते हो या फिर कोई व्लॉग्स बनाते हो तो ये आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you very much for watching.